नमस्कार दोस्तों, अभी अभी मिली मौसम की ताज़ा जानकारी के मुताबिक पूरे मध्य प्रदेश का मौसम बदलेगा और मध्य प्रदेश के विभिन्न इलाकों पर कुछ ही घंटों के दौरान आज दिन भर में भारी बरसात के आसार है। तो कैसा रहेगा पूरे मध्य प्रदेश यानी एमपी का मौसम? और दोस्तों, अगर आप भी जबलपुर, कटनी, भोपाल, सीधी, बड़वानी, ग्वालियर, धार, उज्जैन, हरदा, शिवपुरी, मंदसौर, रायसेन, शाजापुर, विदिशा, श्योपुर, अशोकनगर, सतना, गुना, खंडवा, डिंडोरी, होशंगाबाद, सिंगरौली, उमरिया, रतलाम, राजगढ़ सहित किसी भी ज़िले, गाँव या शहर में रहते हैं तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि आप मध्य प्रदेश के कौन से ज़िले, गाँव या शहर में रहते हैं। तो वर्तमान में तीन वेदर सिस्टम एक्टिव है और मानसून ट्रफ के उत्तर भारत की तरफ़ खिसकने के संकेत मिले। ऐसे में आज से भारी बरसात हो जाएगी। ताज़ा जानकारी के मुताबिक दोस्तों, सात जिलों में भारी बरसात की चेतावनी है और पाँच संभागों में बारह जिलों में अधिक बिजली गिरने के चमकने के साथ येलो अलर्ट जारी किया गया है। अनूपपुर, शहडोल, डिंडोरी, बालाघाट, मंडला, सिवनी, विदिशा, रायसेन, भिंड, मुरैना, शिवपुरी जिलों में भारी बरसात के साथ भोपाल, इंदौर, जबलपुर में बादल छाए रहेंगे। एमपी मौसम विभाग की माने तो सात जिलों में गरज चमक के साथ भारी बरसात को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। इसमें मंडला, बालाघाट, सिवनी, दमोह, सागर, सीहोर और देवास में भारी बरसात की चेतावनी जारी की गई है। वहीं रीवा, शहडोल, नर्मदापुरम, भोपाल और चंबल संभाग के साथ साथ देवास, शाजापुर, आगर, बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, सिवनी, मंडला, बालाघाट, पन्ना, दमोह, सागर में बिजली गिरने और चमकने को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं दोस्तों एमपी मौसम विभाग की माने तो वर्तमान में पूर्वी राजस्थान पर हवाओं के ऊपरी भाग में एक चक्रवात बना हुआ है। इसी चक्रवात को लेकर पूर्वी बताया जा रहा कि मध्य प्रदेश और पूर्वी विदर्भ और छत्तीसगढ़ से होते हुए रायलसीमा तक एक ट्रफ रेखा बनी हुई है। मानसून ट्रफ फलोदी, अजमेर, शिवपुरी, सीधी, अंबिकापुर, बालासोर और से होकर गुजर रही है और बंगाल की खाड़ी तक बनी हुई है। ताज़ा जानकारी के मुताबिक अगले दो दिनों के दौरान इंदौर में भारी बरसात की गतिविधि होगी और आज दोस्तों बताया जा रहा कि पश्चिम विक्षोभ के सक्रिय होने की संभावना हंड्रेड रिकॉर्ड की जाने वाली है। अरब सागर में दोस्तों कम दबाव का क्षेत्र बना है, जिसके चलते नमी काफी ज्यादा आ गई है और मानसून ट्रफ लाइन शिवपुरी की ओर से खिसक गई है। वहीं पूर्वी राजस्थान के ऊपर चक्रवाती घेरा बनने के कारण मध्य प्रदेश प्रभावित हो रहा है और मध्य प्रदेश में भारी बरसात के आसार है। आज शाम के आठ बजे तक दोस्तों बताया जा रहा है कि जो है सीधी में, रायसेन में, रतलाम में अच्छी खासी बरसात के आसार काफी अधिक है। वहीं मौसम विभाग की ताजा जानकारी के मुताबिक पिछले 24 घंटों के दौरान भी भारी बरसात हुई है। पिछले 24 घंटों के दौरान शहडोल, रीवा, जबलपुर और चंबल संभाग के जिलों में अधिकांश स्थानों पर सागर, नर्मदापुरम, भोपाल, इंदौर, उज्जैन और ग्वालियर चंबा के जिलों में दोस्तों अनेक इलाकों पर अच्छी बरसात रिकॉर्ड की गई है। घनसौर में 9 मिलीमीटर और रामनगर में 7 मिलीमीटर, बीजाडांडी, सतना, शाहनगर और धनोरा और निवास में 6 मिलीमीटर, पाली, नैनपुर, सिरमौर, सेगांव में 5 मिलीमीटर के करीब बरसात रिकॉर्ड की गई है। ताज़ा जानकारी के मुताबिक एक एक जिले की बात की जाए तो जबलपुर में अगले तीन दिन तक भारी बरसात के आसार है। वहीं दोस्तों कटनी में पूरे सात दिन तक भारी बरसात और बिजली गिरने के आसार काफी अधिक जताए जा रहे हैं। मौसम विभाग की ताज़ा जानकारी के मुताबिक भोपाल में चार से पांच दिन बादल, उसके बाद अच्छी बरसात होगी। सीधी में अगले चौबीस घंटों के दौरान भारी बरसात के आसार है। बड़वानी में आज भारी बरसात होगी। ग्वालियर में पूरे सात दिन तक अच्छी बरसात के आसार है। धार में आज भारी बरसात और बिजली चमकने के आसार है। वहीं दोस्तों बताया जा रहा है कि उज्जैन में पूरे सात दिन तक बादलों की वजह उसके बाद भारी बरसात होगी। हरदा में चार दिन छिटपुट, उसके बाद भारी बरसात होगी। शिवपुरी में दोस्तों आज चौबीस घंटों के दौरान अच्छी बरसात के आसार और बिजली चमक सकती है। मंदसौर में तीन दिन बादल, उसके बाद अच्छी बरसात होगी। रायसेन में चार से पांच दिन बादल, उसके बाद भारी बरसात के आसार है। शाजापुर में अगले चौबीस घंटों के दौरान भारी बरसात के आसार है।
विदिशा में चार से पाँच दिन छिटपुट बरसात और उसके बाद भारी बरसात और बिजली चमकेगी। श्योपुर में पूरे सात दिन तक अच्छी बरसात के आसार है। अशोकनगर में पूरे सात दिन तक भारी बरसात होगी। सतना में दो दिन भारी बरसात और बिजली चमकने के आसार है। गुना में अगले चौबीस घंटों के दौरान अच्छी बरसात होगी और उसके बाद सोमवार, मंगलवार से भारी बरसात के आसार है। खंडवा में छिटपुट के साथ अच्छी बरसात होगी। डिंडोरी में पूरे सात दिन तक भारी बरसात और बिजली गिरने के आसार है। होशंगाबाद में पूरे छह दिन तक छिटपुट, उसके बाद भारी बरसात होगी। सिंगरौली में अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान भारी बरसात के आसार है। उमरिया में चार से पाँच दिन भारी बरसात और बिजली चमकेगी। रतलाम में छिटपुट के साथ अच्छी बरसात होगी। राजगढ़ में पूरे सात दिन तक अच्छी बरसात के आसार है। देवास में दो दिन भारी बरसात होगी। छतरपुर, अलीराजपुर, भिंड, सागर, नीमच, दतिया, पन्ना, सीहोर, रीवा, सिवनी, शहडोल, दमोह, टीकमगढ़, झाबुआ, इंदौर, मुरैना, नरसिंहपुर, बालाघाट, मंडला, छिंदवाड़ा, बैतूल, अनूपपुर समेत अनेक इलाकों पर अच्छी बरसात के आसार है। तो यह था आज का मौसम सिस्टम। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।